दोस्तों, वीडियो को Public Karne Ke ठीक 3 Ganthe के बाद अगर आपके व्यूज़ वही 15, 20, 40, 50, 100, 150 इससे ऊपर नहीं जाते, लेकिन आपको आपकी वीडियो 1 ऑफ 10 भी नज़र आती है, 2 ऑफ 10, 3 ऑफ 10, 4 ऑफ 10, 5 ऑफ 10, लेकिन उसके बावजूद आपकी वीडियो नहीं चलती। व्यूज़ का तीर का निशान भी ऊपर होता है, सीटीआर भी आपको 7 8 से ऊपर नज़र आ रहा होता है और आपकी एवरेज व्यू ड्यूरेशन का भी तीर का निशान इस तरह से ऊपर होता है, लेकिन उसके बावजूद आप लोग कहते हैं कि हमारी वो वीडियो रुक जाती है, आगे उसकी रीच नहीं बढ़ती, इंप्रेशन नहीं जाते ज़्यादा, तो वो क्यों नहीं जाते? मैं पहले भी अपनी वीडियोस में बता चुका हूँ। देखिए, ये वीडियो बहुत काम की है, आप लोगों की ज़िंदगी बदल देने वाली वीडियो है। ये मैं सारे राज आस्ता आस्ता आपको अपनी आइंदा आने वाली वीडियोस में बताने लगा हूँ। और आज की इस वीडियो में जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ, ये इतने कमाल की ट्रिक है। जब मेरे भी आप लोगों की तरह 50 व्यूज़, 60, 70, 80, 100, 150, रोज़ाना 150, 200 व्यूज़ आते थे, मैं भी इसी तरह से डीमोटिवेट हो जाता था, परेशान होता था, यार ये क्या होगा, कब चैनल ग्रो होगा, अब दूसरा तीसरा चैनल ओपन कर लिया, अभी भी चैनल ग्रो नहीं कर रहा। तो दोस्तों, मेरी यही कोशिश है कि आप लोगों का चैनल जल्द से जल्द ग्रो हो जाए। देखें, जिस तरह हम लोग यूट्यूब से अर्निंग कर रहे हैं, हमारे व्यूज़ आ रहे हैं, हमारी अर्निंग हो रही है, तो इसी तरह से जब आप यूट्यूब की फील्ड में आते हैं ना, तो आपको यूट्यूब तो अर्निंग दे ही रहा होता है, लेकिन साथ-साथ में आपको और भी तरीके पता चल जाते हैं कि आपने यूट्यूब से पैसे कैसे कमाने हैं। आप किसी को प्रमोट भी कर सकते हैं, उसके भी चार्जेस होते हैं। कम्युनिटी टैब पे आपने किसी का लिंक लगाना है, उसके भी लोग व्लॉगिंग चैनल वाले इतने पैसे चार्ज कर रहे हैं, तो काफ़ी पैसे आप लोग इस यूट्यूब से कमा सकते हैं। अब देखें, अगर आप लोगों का चैनल ग्रो नहीं हो रहा, 6 महीने साल का टाइम गुजर चुका है, तो बजाय कि इतना टाइम वेस्ट करने के, अब मेरी आज की इस वीडियो में जो मैं तरीका आपको समझाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ, वो समझ लें। देखिए, अगर आपकी वीडियोस पे व्यूज़ नहीं ना आते, आपकी वीडियोस को Public किए हुए 3 घंटे हो चुके हैं, लेकिन आपकी वीडियो पे तीनों तीर के निशान ऊपर हो गए हैं और उसके बावजूद आपकी वीडियो नहीं चल रही है। आपको 6 घंटे के बाद भी देखेंगे ना, तो वो व्यूज़ आपके वही 40-50 पे अटके रहेंगे, इससे ऊपर नहीं जाएंगे। तो उसके लिए क्या करना है आपको, उसके लिए आपको 2 तरीके आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, जिसे अप्लाई करने से इंशाल्लाह आपको बहुत ज़बरदस्त 20-25 दिनों के अंदर रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। याद रखें, मैंने जितनी भी टिप्स अपनी वीडियोस में बताई हुई हैं ना, बहुत से लोगों को फ़ायदा हुआ है। मुझे पर्सनली व्हाट्सएप पे भी मैसेज आते हैं और कमेंट्स भी आप मेरे पढ़ सकते हैं, बहुत से लोगों को फ़ायदा होता है। तो ये वीडियो स्पेशली उन नए यूट्यूबर्स के लिए और पुराने यूट्यूबर्स के लिए जिनको 6 महीने साल का अरसा गुजर चुका है, जो प्रोफेशनल तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उनके चैनल ग्रो नहीं हो रहे, उनके व्यूज़ नहीं आते, यूट्यूब उनकी वीडियो सजेस्टिंग भी नहीं भेजता, रिकमेंडेशन भी नहीं भेजता। उस सूरत पे आपको क्या करना है, दो तरीके अगर आप तसल्ली से वीडियो देख लेंगे ना, शॉर्ट सी वीडियो है, इनको समझ लेंगे, मेरी बातों को समझ लेंगे, तो आपका चैनल 20 से 25 दिनों में 101% कहता हूँ चैनल ग्रो होना शुरू हो जाएगा। लेकिन उससे पहले कल की वीडियो पे देख लेते हैं जिन लोगों ने कमेंट्स किए थे, आज कमेंट पिकर किसे विनर निकालता है। तो आप लोगों ने इनके चैनल पे जाना है, इनकी जो लास्ट video Public हुई हुई है फुल वॉच करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और इसी तरह से एक दूसरे को सपोर्ट करना है। अगर आप चाहते हैं कल की वीडियो पे विनर आप निकलें तो जल्दी से इस मेरी वीडियो पे जाके कमेंट करें प्यारा सा, वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो चलते हैं पॉइंट की तरफ। तो दोस्तों दो तरीकों को आपने बड़ी तसल्ली से देखना है, समझना है कि क्या चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ। फुल फोकस वीडियो की तरफ होना चाहिए। सबसे पहला जो आपको पॉइंट बताने वाला हूँ, वीडियो अपलोडिंग के दौरान आपने इसको करना है। कैसे? आप गूगल क्रोम में अपनी वीडियो को अपलोड कर रहे हो, आपने टाइटल लिख लिया अपना, डिस्क्रिप्शन की तरफ जैसे ही आप आ रहे हो तो डिस्क्रिप्शन पे जैसे ही आप अपने टाइटल को पहली लाइन जब पेस्ट करते हो, जिस तरह के आपको ये शो हो रहा है, तो नीचे वाली एक लाइन छोड़ के आपने कौन सी लाइन को पेस्ट करना है। ये ट्रिक जो है ना मेरी 1,47,000 पे जो वीडियो की थी ना, इस पे वो आज भी आपको लगी नजर आएगी। आप वीडियो ओपन करके देख लें। और जो दूसरी वीडियो पे मैंने लगाई है वो मैंने हटा दी है क्योंकि उसमें कुछ पाकिस्तानी यूट्यूबर्स के हैशटैग भी थे। तो जब आपकी वीडियो चल पड़े ना वो आप हटा दो, क्योंकि बहुत से ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो आपकी वीडियो को डिलीट भी करवा सकते हैं। लेकिन मैं ज़्यादातर इंडियन यूट्यूबर्स के हैशटैग इस्तेमाल करता हूं, तो वो मैंने हटा दिए थे। अब आपने करना क्या है, जो आपकी पहली लाइन है डिस्क्रिप्शन में वो आपका खुद का टाइटल है और एक लाइन छोड़ के जिससे रिलेटेड आप वीडियो बना रहे हो, जिस बड़े यूट्यूबर की वीडियो को आपने फॉलो किया है, सेम कंटेंट आपने अपने अंदाज में बनाया है, तो उसके टाइटल को आपने कैसे अपनी डिस्क्रिप्शन पे लेके आना है। सबसे पहले आपने गूगल क्रोम में उनकी वीडियो को यूट्यूब पेज ओपन करके उनकी वीडियो को प्ले करना है और इस तरह से आपने, जैसे कि आपको शो हो रहा है, आपने उनके टाइटल को कर लेना कॉपी। जैसे ही आप कॉपी करेंगे, यहाँ पे आपने एक चीज़ का ख्याल करना है, टॉपिक आपका सेम होना चाहिए। अपने से बड़े यूट्यूबर्स जिनकी वीडियो बहुत वायरल हुई हुई है, अच्छे व्यूज़ आए हुए हैं, उन जैसा आपने कंटेंट तैयार किया है, आप अपने अंदाज में बना रहे हो, लेकिन आपने कैसे उनकी ऑडियंस को टारगेट करना है, इस ट्रिक से होगा क्या, असल में ये चीज़ आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने ये टाइटल कॉपी किया और कॉपी करने के बाद आपने अपने टाइटल के नीचे उस टाइटल को आके पेस्ट कर देना है जिससे रिलेटेड आपने वीडियो बनाई है। ठीक हो गया, ये दो टाइटल आपको नज़र आ रहे हैं। उसके बाद नीचे आपने your searches लिख के जो कीवर्ड लगाने हैं, लास्ट में आपने हैशटैग लगाने हैं, वो आप लगा सकते हैं। जैसे आप अपना काम करते हैं उसको वैसे ही रखें। ये जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ ना, सबसे पहला जो पॉइंट है वो ये है कि आपने अपने टाइटल के नीचे वाली लाइन पे उस वीडियो के टाइटल को पेस्ट करना है जिसमें हज़ारों में व्यूज़ आए हैं और जो कि आपके टॉपिक से मैच करती वीडियो बनी हुई थी। तो याद रखें, इस ट्रिक को लगाने से क्या होगा, बड़ी ज़बरदस्त ट्रिक है, यकीन माने इंडिया में बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, बहुत ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हुआ, लेकिन हमारे पाकिस्तानी यूट्यूबर्स ने कम बताई, इतनी ज़्यादा लोगों ने बताई नहीं, लेकिन मेरे चैनल पे ज़्यादा मैंने बताया और काफ़ी लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ। नुकसान तो कोई नहीं है। देखिए आप एक एक हज़ार कीवर्ड अपनी डिस्क्रिप्शन पे लगा रहे हो, 100, 50, 150 आप हैशटैग अपनी डिस्क्रिप्शन पे लगा रहे हो, मिसलीडिंग मेटा डेटा का फुल इस्तेमाल कर रहे हो, उसके बावजूद जो है आपको यूट्यूब कुछ नहीं कहता, चलता रहता ना आपका चैनल। वो अलग बात है गलत काम हो रहा है, ग्रो नहीं करता चैनल, लेकिन चैनल डिलीट तो नहीं होता ना। तो एक छोटी सी लाइन आपको पेस्ट करने से क्या लगता है यूट्यूब आपके चैनल को उड़ा देगा? कुछ भी नहीं होने वाला आपके चैनल को, जस्ट आपकी वीडियो सजेस्टिंग में जाना शुरू हो जाएगी। इस ट्रिक को लगाने से आपकी वीडियो सजेस्टिंग में जाना शुरू हो जाएगी। अगर आपका थंबनेल उससे ज़्यादा अच्छा बना हुआ है, आपने सेम टॉपिक पे वीडियो बनाई है, तो यकीन करें आपकी वीडियोस पे क्लिक करना शुरू हो जाएगी। वो जो ऑडियंस उनकी वीडियो को वॉच कर रही है, आपकी भी वीडियो को वॉच करना शुरू हो जाएगी। ये वो ट्रिक मैंने आपको बताई है। अगर आप नए यूट्यूबर हैं, मेरी पिछली वीडियोस को आपने नहीं देखा, जाहिर सी बात है जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं यूट्यूब मेरी वीडियो को नए लोगों को भी रिकमेंड करता है, रोज़ाना नए सब्सक्राइबर मेरी वीडियो पे आते हैं। तो उन लोगों के लिए मैं इसलिए ये वीडियो बनाता हूँ ताकि जो नए सब्सक्राइबर हैं वो ये गलतियाँ ना करें, उनके छः महीने साल ज़ाया ना हो, वो जल्द से जल्द अपनी वीडियो को वायरल करवा लें। तो आपने सबसे पहला पॉइंट ये वाला है कि उस टाइटल को आपने अपने पहली लाइन के नीचे पेस्ट करना है, जिससे मैच करता कंटेंट आपने तैयार किया, उससे बेहतर किया, उससे बेहतर थंबनेल बनाया है, तो आप उनकी ऑडियंस को इस ट्रिक के जरिए टारगेट कर सकते हो। आपकी वीडियो सजेस्टिंग में 101% जाएंगी, इसको ज़रूर आजमाइएगा। अब चलते हैं जी टिप नंबर टू की तरफ। जो पॉइंट नंबर टू है उसको गौर से समझिएगा, ये भी बहुत आउट क्लास है। यानी कि इंडिया के जितने भी यूट्यूबर्स हैं ना, वन मिलियन जिनके सब्सक्राइबर हो गए हैं, सात लाख, पाँच लाख, इन दिनों में जो एकदम छः महीने में ग्रो किए हैं, यकीन माने उनकी वीडियोस पे जाके पॉपुलर्स में देखिएगा, डिस्क्रिप्शन पे जाके आप खुद ही देख लीजिएगा, आपको ट्रिक खुद ही नज़र आएगी। अब किया क्या उन्होंने, यहाँ पे आपने गौर से समझना है। जैसे कि डिस्क्रिप्शन आपको नज़र आ रही है, पहली लाइन टाइटल आपकी खुद की होगी, दूसरी आपने पेस्ट कर दी और उसके बाद आपने your searches लिख के नीचे कीवर्ड लगा दिए। जब लास्ट वाली साइड पे, लास्ट वाले पोर्शन पे जब आप हैशटैग लगाते हो ना, तीन से चार जस्ट आपको लगाने हैं आपके टॉपिक से रिलेटेड। मैं आपको ये नहीं कहता कि पचास सौ लगा ही दें इधर, नहीं। सबसे पहला आपका चैनल का हो गया, दूसरा जैसे कि मैंने वीडियो बनाई है views kaise badhaye, तो मैं नीचे लिखूंगा views kaise badhaye, उसके नीचे मैं लिखूंगा how to increase views. ये तीन हैशटैग मेरे लग गए। तो इसी तरह से आपने अपने टॉपिक के लिहाज से तीन हैशटैग लगा लिए, सही हो गया। अब आपने क्या करना है, जिसका टाइटल आपने अपनी पहली लाइन के नीचे पेस्ट किया है, जिस तरह आपको नज़र आ रहा है, इसी के चैनल का हैशटैग आपने फोर्थ नंबर पे लगा देना है। जैसे कि आपने तीन हैशटैग लगा दिए और फोर नंबर पे आपने इनके चैनल का हैशटैग लगा दिया। हैश लिख के बगैर स्पेस के इनके चैनल के नाम को लिख दें। जिस चैनल की ऑडियंस को आप टारगेट करना चाहते हो ना, यकीन मानो आपकी वीडियो आपके थंबनेल्स उनकी वीडियोस की सजेस्टिंग में चले जाएंगे। YouTube ने ये करना है, वो लोग जो उनकी वीडियो को देख रहे हैं ना, YouTube आपकी भी वीडियो 101% आपकी भी वीडियो सजेस्ट करेगा, रिकमेंड करेगा। वो एंड स्क्रीन में करता है, वो नेक्स्ट में करता है, किसी भी जगह से करता है, लेकिन आपको व्यूज़ आने हैं। ब्राउज फ्यूचर से आ रहे हैं, रिकमेंडेशन से आ रहे हैं, सर्च से आ रहे हैं, सजेस्टिंग से आ रहे हैं, रिकमेंडेशन से आ रहे हैं, आपको व्यूज़ आना शुरू हो जाएंगे। मैं आपको बता रहा हूँ, ये दो पॉइंट है। सबसे पहला पॉइंट दोबारा रिपीट कर देता हूँ, आपने अपने टाइटल की नीचे वाली लाइन पे उस टाइटल को पेस्ट करना है जिससे रिलेटेड आपने वीडियो बनाई है। ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, आप जब हैशटैग लगा रहे हो डिस्क्रिप्शन पे लास्ट वाले पोर्शन पे, जब आपने तीन चार लगा लिए तो आप फोर्थ या फाइव नंबर पे उस चैनल का हैशटैग ज़रूर लगाओ जिसका टाइटल आपने लगाया है, जिससे मैच करदा कंटेंट आपने तैयार किया और उससे बेस्ट परफॉर्मेंस दी है। तो यकीन माने आपकी वीडियो उन ऑडियंस के पास जाना शुरू हो जाएगी। है ये यूट्यूब के पॉलिसी के ख़िलाफ़ ही, लेकिन बहुत से लोगों ने अपनी वीडियो को वायरल करवाया। ये इंडिया के जो यूट्यूबर्स हैं ना, वो एक दूसरे का साथ देते हैं। अगर किसी ने दूसरे का हैशटैग लगा के अपनी वीडियो को मिलियंस पे लेके गया है ना, तो यकीन माने मजाल है कि दूसरे यूट्यूबर्स ने उसकी वीडियो को डिलीट करवाया हो। लेकिन हमारे पाकिस्तान में अगर गलती से भी किसी यूट्यूबर का हैशटैग लगा लो ना, तो यकीन माने कुछ भी हो सकता है आपकी वीडियो के साथ। तो ये रिस्क लो ही ना। मैं अव्वल तो लगाता नहीं हूँ, मैं ज़्यादातर इंडिया यूट्यूबर्स के लगाता हूँ ताकि मेरी वीडियो इंडिया में भी शो हो। तो ज़्यादातर मेरे व्यूज़ इंडिया से भी आते हैं, सऊदीया, दुबई और यूरोप वगैरह से, कनाडा से, अमेरिका से, यूके से मेरे व्यूज़ माशाल्लाह हर जगह से आ रहे हैं। पहले कम आते थे, लेकिन आस्ता आस्ता जैसे सब्सक्राइबर ऊपर जाते जा रहे हैं, यूट्यूब मेरी वीडियोज़ जो है वो पूरी दुनिया में आस्ता आस्ता जो जो लोग मेरे टॉपिक को सर्च करते हैं उनको रिकमेंड करता है। तो इसी तरह से आपकी भी करेगा। देखिए, अगर आप नए यूट्यूबर, आपका चैनल ग्रो नहीं कर रहा, तो आपको ये टोटके जो है आपको इस्तेमाल करने पड़ेंगे। आपको मसला परेशानी कोई नहीं है, सिर्फ आपका जब चैनल बूस्ट कर गया ना, जब मेरी वीडियो वन लाख फोर्टी सेवन पे चली गई थी ना, तो यहाँ पे मैंने हैशटैग भी बड़े यूट्यूबर्स के लगाए हुए थे इंडिया के, वो मैंने ख़त्म कर दिए थे, और वीडियो टैग्स पे भी लगाए हुए थे, वो भी ख़त्म कर दिए थे, क्योंकि मिसलीडिंग मेटा डेटा का इस तरह कोई इशू ना बन जाए, चैनल आपका डिमोनेटाइज ना हो जाए। तो जब आपका चैनल बूस्ट कर जाए, कोई एक वीडियो वायरल हो जाए, तो इस ट्रिक को लगाना बंद कर दें। जो पिछले आपने अपनी वीडियोज़ पर लगाई हुई है तो उनको भी ख़त्म कर दें, ताकि आपको कल को मसला ना बने और मोनेटाइजेशन के वक्त भी आपको कोई मसला ना बने। तो ये शॉर्ट सी वीडियो थी। ये दो तरीके अगर आप अपना लेते हो ना, तो इंशाल्लाह आपको विद इन 25 टू 20 डेज़ के अंदर आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, ये शॉर्ट सी वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। अगर आप मेरे चैनल पे आज नए आए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट्स किए बगैर मत जाइएगा। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए दोस्तों बेल आइकन पर लाजम क्लिक करें, ताकि आइंदा आने वाली वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक ज़बरदस्त टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।